नमस्कार, आपका स्वागत है ARCHANA हिडेन recipe में। तो आप देख रहे हैं कितने कलरफुल मोदक लग रहे हैं। तो चलिए मैं बताती हूँ ये कैसे मैं बनाई हूँ। मात्र दो चम्मच घी से ये मोदक मैं बनाई हूँ। दो चम्मच घी से मुंह में घुल जाने वाली मोदक बनके तैयार होगी दोस्तों। ये पानी ले ली हूँ, पानी करीब 400 ग्राम ली हूँ। उसी के साथ एक चुटकी नमक और हाफ चमचा चीनी ली हूँ। उसी के साथ 400 ग्राम मैं चावल का आटा ली हूँ। मैं आज चावल के आटे से मोदक बना रही हूँ। मैं पारंपरिक मोदक बना रही हूँ, उकडीचे मोदक, जो महाराष्ट्र में बप्पा को चढ़ता है, लाल बाग के राजा को चढ़ता है। तो चलिए मैं उसी तरह से मैं बता रही हूँ। और साइड में एक कढ़ाई ली हूँ, मैं इसका आटा को रख दी हूँ। पाँच मिनट छः मिनट रेस्ट करेगा, तब तक इसके अंदर मेरी फिलिंग बन जाएगी। ये डेसिकेटेड कोकोनट है दोस्तों, और चाहें तो आप ताज़ी नारियल भी ले सकते हैं। पारंपरिक तौर से ताज़ी नारियल की ही बनती है। तो मैं डेसिकेटेड कोकोनट साथ में कुछ ड्राई फ्रूट्स है, इसी के साथ मैं हल्का भून लूँगी। रोस्ट करने से इसका टेस्ट डबल हो जाता है दोस्तों, और सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाती है। और इसी के साथ 100 ग्राम गुड़, आप देसी खांड भी ले सकते हैं। साथ में दो से तीन चमचा मैं दूध डालूँगी ताकि अच्छे से गुड़ मेल्ट हो जाए और बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। इससे ज़्यादा आप बिल्कुल भी ना डालें, इतना ही में आप पिघल के गुड़ तैयार हो जाएगी। बस देखिए लड्डू जैसा बंधाने लगा तो फिलिंग तैयार हो गई। इसको मैं साइड में रख दूँगी, थोड़ी ठंडा होती तब तक आटा को मैं नीट कर लेती हूँ। देखिए आटा बहुत गर्म है दोस्तों, अभी बहुत ज़्यादा ही गर्म है और इसको गर्मा गर्म ही साना जाता है, तभी आटा अच्छे से नीट हो पाएगी। ये चावल का आटा है, इसी से बड़े परात या बड़े बर्तन में लें ताकि आपको सानने में आराम हो और जल्दी ठंडा हो। और पानी अगर डालें तो गर्म पानी ही डालें दोस्तों, नहीं तो ये चावल का आटा अच्छे से नहीं बन पाएगी। तो मैं गर्म पानी उसी भगोने में डाल ली हूँ और इसको हथेलियों से रगड़ रगड़ के साने जल्दी सन के तैयार हो जाएगी। ये बहुत अच्छे से सन के तैयार, एकदम सॉफ्ट दिखना चाहिए। साथ में मैं एक चमचा घी डाली हूँ ताकि अच्छे से नीट हो जाए, आटा सूखे नहीं। और इसको मैं तीन गोला काट लूँगी। ये बहुत जल्दी बन के तैयार होती है। आप चाहें तो अपनी फैमिली फ्रेंड्स का हेल्प ले सकते हैं। इसी के साथ मैं तीन रंग ली हूँ, रेड है, ग्रीन और केसरिया।
ये फूड कलर है, आप चाहें तो डालें, नहीं चाहें तो नहीं डालें। आप अगर फूड कलर नहीं डालना चाहते हैं तो बीट रूट का रस डालें या हल्दी डाल दें, और नहीं तो पर्पल कलर बनाने के लिए अपराजिता का फूल का पानी में बॉयल करें, वो पर्पल कलर की हो जाएगी। हिबिस्कस फ्लावर भी डालेंगे तो ये रेड कलर, पिंक कलर आ जाएगी। तो आप नेचुरल कलर का भी यूज कर सकते हैं। ये कलर है, ये फूड कलर ही है। तो दोस्तों आप चाहें तो डालें, नहीं तो नहीं डालें। देखिए अच्छे से बन के तैयार हो गई है गोला। मैं तीनों को साइड कर देती हूँ। इधर मैं पहले एक पानी डाल के स्टीमर को तैयार कर दी हूँ ताकि बनते जाएगा, मैं डालते जाऊँगी। और इस साथ में हल्दी का पत्ता ली हूँ दोस्तों, ये मेरे गार्डन का है और पारंपरिक तरह से तौर पे हल्दी के पत्ता पे ही बनता है। तो इसका फ्लेवर और महक बहुत ही अच्छी आती है। अगर आप कभी मोदक या हल्दी पत्ता में कोई भी चीज़ को वाफ करेंगे, मतलब स्टीम लगाएंगे, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, उसमें एक फ्लेवर फील होता है। तो पारंपरिक तौर पे ऐसे ही बनता है। तो मैं इसी तरह से बनाई हूँ, मेरे पास था तो मैं बनाई हूँ। ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है, नहीं है तो आप नहीं भी कर सकते हैं। और देखिए मैं इसका दो तरीका मैं बताऊंगी। पहला तरीका तो है ये है कि इस तरह से है, ये थोड़ा टफ तरीका है, मैं इजी तरीका इससे इसके बाद में बताऊंगी। और मोल्ड में दोस्तों घी मत लगाइए, घी लगाने से ये आटा चिपकता नहीं है, थोड़ा दिक्कत करती है। मैं घी लगा दी थी थोड़ा बहुत, तो इसलिए हमको थोड़ा आटा स्लिप कर रहा था। तो आप घी बिल्कुल भी ना लगाएं। इसी तरह से मोल्ड में मोल्ड में आटा चिपकेगी बिल्कुल भी नहीं। इस तरह से अच्छे से दबा के डालें, अगर साइड से निकाल दिया, नीचे से अच्छे से दबा दें उंगलियों से अंदर तक, ताकि शेप बहुत अच्छे रहे और फटे नहीं कहीं से। और फीलिंग को अंदाजे से ही डालें, ज़्यादा डाल देने से थोड़ा साइड से फटने का डर रहता है। यह पहला मोदक बन के तैयार हुआ है दोस्तों बप्पा के लिए, GanpatiBappaMorya. तो चलिए मैं दूसरा, मैं इसी तरह से बताती हूँ और इसके आगे मैं बहुत इजी तरीका बताऊंगी दोस्तों। वीडियो को विदाउट स्किप किए हुए देखें। अगर वीडियो से ज़रा से भी कनेक्ट कर पाती है अर्चना हिडेन रेसिपी को, आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और वीडियो पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। और इस तरह से मैं ग्रीन भी डालूँगी। कहीं भी मैं कोई किसी तरह से गलती करती हूँ तो आप कमेंट में बताएं, मुझे सुझाव दें मैं कैसे क्या करूँ, सही करूँ। और आप कौन सी सिटी से देख रहे हैं ये भी कमेंट से बताएं। मैं झारखंड से हूँ दोस्तों।
ये मोदक मैं मंदिर में लेके जाऊंगी। मैं कल की नेक्स्ट वीडियो मंदिर की ही अपलोड करूंगी, वो वीडियो शाम को मैं अपलोड करूंगी। तो यहाँ मैं ये अप्पा मंदिर लेके चलूँगी। इस तरह से अच्छे से दबा दबा के। देखिए दूसरा भी बन के तैयार होगा। इसी तरह से मैं बना लूँगी। आप बप्पा को ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जितना भोग लगाना चाहें आप लगा सकते हैं। ऐसे ग्यारह ग्यारह मोदक का भोग फर्स्ट डे लगता है दोस्तों। इस, इसका मैं दूसरा तरीका से बताऊंगी जो बहुत इजी भी होगा बनाने का। देखने से कितना क्यूट सा लग रहा है, बहुत प्यारा, बहुत सुंदर। और हल्दी मतलब अब मैं कम करके रखी थी, स्टीम आ गया, मैं इस तरह से रख दूँगी। ये बहुत जल्दी बन के तैयार हुआ। मैं एक घंटे में सारा काम करके तैयार की। भरने में थोड़ा टाइम जाता है। और इस तरीके से भरेंगे जिस तरह से मैं दोबारा बता रही हूँ तो बिल्कुल भी टाइम नहीं जाएगा दोस्तों, बहुत फटाफट बन के तैयार हो जाएगी। इस तरह से ये मार्बल का शेप दे दे, मिक्स करके एक में एक रोल मिला दे, एक तरह का पैटर्न बन जाएगा। आपको मिलाने की, अलग-अलग मिलाने की ज़रूरत और गोला तोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सबसे आसान तरीका है। इस तरह से छोटे-छोटे गोला बना दे दोनों तरफ से साटने के लिए और बीच में फिलिंग डाल दे। चार सौ ग्राम आटे से दोस्तों बहुत ज़्यादा मोदक बन के तैयार हो गई थी। तो बहुत इजी है, अभी बनाएं और फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें, बांटें। देखिए मैं दूसरा तरीका बता रही हूँ, हल्का सा हाथ से गड्ढा कर दे। गड्ढा कर देने से ये है कि फिलिंग बहुत अच्छे से डीप में चली जाती है, स्लिप नहीं होगा आपका। नहीं तो आप मोल्ड को बंद करके भी लगा सकते हैं, पर ये छोटी मोल्ड है, उंगली घुसने में थोड़ा दिक्कत हो रही है, इसलिए मैं इस तरह से कर रही हूँ। और आपकी मोल्ड अगर बड़ा है तो उंगली घुसा के अंदर से दाब के बनाएं। देखिए बहुत अच्छे से बन के तैयार हो गई है। और ये बहुत जल्दी सीज के तैयार भी हो जाती है, पाँच से छः मिनट में ये स्टीम हो जाती है। तो बहुत बड़ी बड़ी नहीं है, इसलिए पाँच से छः मिनट में आराम से स्टीम हो जाती है। आप इसको घी, केसर या सिल्वर वर्क से सजा के बप्पा को भोग लगाएं, मंदिर में दे कर आएँ। आप अपने इंटरेस्ट के अनुसार दे दीजिए। जैसे मैं इस तरह से देखिए सबको मैं निकाल दी हूँ, अच्छे से बन के तैयार हो गई है। कोई कोई फट भी गई है, अच्छे से सीज गई है।
तो फिलिंग बाहर आपकी नहीं बहेगी, बहुत ज़्यादा गुड़ डाल देंगे तो फिलिंग बह भी सकती है, इसलिए गुड़ को अंदाजे से ही डालें। सब जिस तरह से मैं नापी बताई हूँ उसका फॉलो करेंगे तो आपका ख़राब नहीं होगा। बहुत सुंदर से मोदक बन के तैयार हुई है। चलिए मैं पान के पत्तों पे मोदक को बप्पा के लिए लगाऊंगी। बप्पा को पान के पत्तों पे ही मोदक को सर्व किया जाता है, अगर है तो लगाएं। ये लास्ट सारे पान के पत्तों पे मैं इस तरह से मोदक रख दूंगी। मेरी यूट्यूब व्यूअर को अगर कहीं से भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप लोगों की GaneshChaturthi के ढेर सारी शुभकामनाएं दोस्तों। आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें। देखिए, देखने से ही कितनी सुंदर लग रही है। हैप्पी GaneshChaturthi. आप अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को शेयर करें। Thank you for watching. Bye bye, take care.